हिंद दोस्तों, मैं राहुल बंजारे स्वागत करता हूँ आपका AR DEFENCE CLASS में। दोस्तों, हमारे द्वारा आप लोगों को बहुत सारे, बहुत सी विभिन्न defence jobs की यहाँ पे तैयारी करवाई जाती है दोस्तों। जहाँ जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, Indian Army है, Indian Navy, Indian coast guard, Indian police Delhi, Delhi police, state police, UPSC, CGPSC। दोस्तों इन सभी का तैयारी यहाँ पे करवाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ जेंडर के बारे में। तो आइए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि जेंडर होता क्या है, यानी में यानी कि english में कितने प्रकार के जेंडर होते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं जेंडर होता क्या है। सबसे पहले वह शब्द जिससे हमें यह पता चलता है कि कोई संज्ञा मेल है या फीमेल, यानी कि नर है या मादा, उसे हम जेंडर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजी में जेंडर चार प्रकार के होते हैं। पहला मैस्कुलाइन, दूसरा फेमिनाइन, तीसरा कॉमन और चौथा है न्यूट्रल जेंडर। तो सबसे पहले मैस्कुलाइन जेंडर यानी कि पुल्लिंग, ठीक, और दूसरा है फेमिनाइन जेंडर यानी कि स्त्रीलिंग, और तीसरा है कॉमन जेंडर यानी कि उभयलिंग, और चौथा जो है वो है न्यूट्रल जेंडर यानी कि नपुंसकलिंग। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे हम मैस्कुलाइन जेंडर को। दोस्तों इसमें दिया गया है जिस संज्ञा या शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है उसे मैस्कुलाइन जेंडर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जिसमें इसमें दिया गया है कुछ एग्जाम्पल दिया गया है, Mohan, John, David, boy, horse, king, father. तो ये सब किसके अंतर्गत आ जाएगा, यहाँ जेंट्स के अंतर्गत आ जाएगा यानी कि पुल्लिंग। ठीक है दोस्तों, और दूसरा में दिया गया है फेमिनाइन जेंडर यानी कि स्त्रीलिंग। जिस संज्ञा या शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम फेमिनाइन जेंडर कहते हैं। यहाँ पे इसके कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं जिसे हम उसे पहचान सकते हैं कि या मैस्कुलाइन का है या फेमिनाइन का है। यहाँ पे तो पहला जो है गर्ल, ठीक है, लीला, क्वीन। ठीक है दोस्तों, यहाँ क्वीन का स्पेलिंग डबल ई होता है लेकिन इसमें मिस्टेक हो गया है, ये लिखा गया है, और मदर है मैडम यहाँ। ठीक है दोस्तों, ये हो जाएगा आपका फेमिनाइन जेंडर यानी कि स्त्रीलिंग का बोध कराता है। और तीसरा जो है वह है आपका कॉमन जेंडर यानी कि उभयलिंग। जिस संज्ञा से स्त्री या पुरुष दोनों जाति का बोध होता है उसे हम कॉमन जेंडर के अंतर्गत रखते हैं यहाँ पे।
और इसके कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, जैसे कि टीचर है, चाइल्ड है, डॉक्टर है, फ्रेंड है, ठीक है दोस्तों, सर्वेंट है, स्टूडेंट है यहाँ, ठीक है। और चौथा जो लास्ट हमारा जो जेंडर दिया है वो है न्यूटर जेंडर। जिस संज्ञा से निर्जीव वस्तुओं और छोटे छोटे जीव जंतु का बोध होता है उसे हम न्यूटर जेंडर के अंतर्गत रखते हैं यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। इसकी एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि बुक है, बुक पुस्तक, rat, table, mouse, pen, bird और कैट यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात जो यहाँ पे हमको याद रखनी है, आई और वी और यू कॉमन जेंडर के अंतर्गत आता है, और दूसरा ही वो आपका मैस्कुलाइन जेंडर के अंतर्गत आता है, यानी कि पुल्लिंग। तीसरा सी वो आपका फेमिनाइन जेंडर के रूप में प्रयोग होता है, और जो इट है वो आपका निर्जीव में प्रयोग होता है, यानी कि न्यूटर जेंडर में, ठीक है दोस्तों। बहुत ही सरल है आपका ये जेंडर चार्ट है बस यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।